सात बार आपको जल पीना है और आपकी बीमारी हो जाएगी दूर। हरे मूंग के दाने चढ़ा देना है और बुद्धि ज्ञान विवेक की प्राप्ति होगी। हरी इलायची से विघ्नहर्ता सारे संकट हरेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का shivpuran ke upay में। देखिए, विघ्नहर्ता हमारे दुखों को हर लेते हैं और विघ्नहर्ता का जो दिन होता है वो होता है बुधवार का दिन। अगर उसी बुधवार के दिन अगर चतुर्थी तिथि पड़ जाए, यानी कि बहुत ही ज़्यादा खास और उत्तम मौका हो जाता है, क्योंकि चतुर्थी तिथि भी भगवान गणेश को समर्पित होती है। और इसीलिए आज के इस पूरे वीडियो में हम तीन विशेष उपाय के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस फाल्गुन मास की चतुर्थी तिथि पर करना है। देखो देखिए, पंचांग के अनुसार फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि की शुरुआत 28 फरवरी को देर रात में एक बजकर तिरपन मिनट पर शुरू हो जाएगी और इसका समापन 29 फरवरी को सुबह चार बजकर अठारह मिनट पर होगा। तो चतुर्थी तिथि का व्रत 28 फरवरी को रखा जाएगा, जो कि बुधवार का दिन है और बुधवार की विशेष चतुर्थी तिथि पड़ी है। तीन उपाय, तीनों उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझ करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री गणेश जरूर लिखें। देखो, सबसे पहले उपाय के बारे में बात करते हैं।
देखो, आपको कुछ नहीं करना है, ना कोई उपाय करना है, बस आपको सबसे पहले उपाय में आपको किचन में जा करके, यानी कि आपका जो रसोई घर है वहाँ पर आपको जाना है और सात बार जल पीना है और आपकी कितनी भी पुरानी बीमारी होगी वो आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। देखो, आपके घर में चाहे बड़े हों, बुज़ुर्ग हों, जो बार-बार बीमार पड़ जाते हों, जिन्हें बार-बार डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता हो, तो विशेषकर उन लोगों को ये उपाय आपको करवाना चाहिए। आपके घर में किसी भी सदस्य को कोई भी बीमारी है, वो निश्चित तौर पर धीरे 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 करके ज़रूर ख़त्म हो जाएगी। मात्र सात दिन तक लगातार ये उपाय करना, निश्चित तौर पर बीमारी में आराम आपको मिलेगा। तो पहले उपाय के बारे में हम बात करते हैं जो कि आपको बीमारी के लिए करना है, बीमारी को दूर करने के लिए करना है। समझना किस प्रकार से करना है। आपके घर में जहाँ कहीं भी आरओ लगा हुआ है, यानी कि सभी के घर में आजकल आरओ लगे हुए होते हैं। अगर आरओ नहीं है, मटका है, मटके में आरओ का आप पानी भरते हैं तो आप वो पानी भी ले सकते हैं, ठीक है। मटका हो, कहने का मतलब ये है कि आपके यहाँ पर जो जल, पीने का जल हो, उस स्थान पर आपको जाना है। चाहे आप आरओ से डायरेक्ट भर करके पीते हो या चाहे आप मटके में भर करके पीते हो, तो वो पानी, वो जो जल है जो आप खुद ग्रहण करते हैं, वो ही जल आपको लेना है। लेकिन कैसे लेना है समझना। आपके रसोई घर में आपको जाना है और एक कटोरी लेना है। जो भी बीमार व्यक्ति होगा वो ही ये उपाय करेगा, समझना।
कटोरी लेना, कटोरी के अंदर थोड़ा सा आपको जल डालना है। अब जब आप कटोरी के अंदर जल डालोगे, जैसे कि नल से अगर डाल रहे हो तो थोड़ा सा नल चालू करना और बंद कर देना, या तो फिर अगर आप मटके से ले रहे हो तो आप जो जग से ले रहे हो तो आप थोड़ा सा जल भरना और उस प्लेट के अंदर, कटोरी के अंदर आपको ये जल डालना है। जब आप जल डालोगे तब आपको बहुत ही प्यारा सा नाम लेना है, तुमरुका जी का नाम। देखो स्क्रीन पर आपको नाम मिल जाएगा, तुमरुका जी का नाम लेना और आपको ये जल की कटोरी भर देना है। आ गई आपको बात समझ में। अब आपके घर में जो भी कोई ग्लास हो उस ग्लास के अंदर इस जल को भरना और उसके बाद या तो आप डायरेक्ट भी पी सकते हैं। अब आपको सात बार में, मतलब सेवन टाइम्स में आपको पीना है, पूरा एक साथ मत पी जाना, सात बार में घूट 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 करके आपको पीना है। समझ रहे हो आप? मन ही मन में आप किसका स्मरण करेंगे? हम सभी जानते हैं कि बीमारी को दूर करने के लिए कोई भी उपाय अगर हम करते हैं तो उसमें कुंदकेश्वर महादेव का नाम आता है। समझ में आई बात? आपको क्या करना है, जल पीना है, मन में कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना है, फिर जल पीना है, फिर कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना है। इसी प्रकार से आपको सात बार में जल पीना है, जल का आचमन करना है और कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना है। ये उपाय आपको करना है बुधवार के दिन से।
देखिए बुधवार की चतुर्थी तिथि से शुरू करना है आपको ये उपाय।
देखो सुबह से लेकर के शाम तक, रात्रि तक, जब आपकी इच्छा हो तब से आप ये उपाय शुरू कर सकते हैं। बुधवार से मंगलवार तक, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, रवि, सोम, मंगल, मंगलवार तक आपको ये उपाय करना है, यानी कि सात दिनों तक लगातार आप ये उपाय करें, निश्चित तौर पर आपकी बीमारी में आपको आराम मिलेगा। सात दिन बाद भी आप अगर कंटिन्यू करना चाहते हो ना तो आप ये उपाय कंटिन्यू भी कर सकते हैं। सात दिन तक लगातार आपको विशेष कर ये उपाय करना है। ध्यान रखना, समय भी एक विशेष कर लेना कि 10 से 11 बजे के बीच में ये क्रिया करनी है। तो ये उपाय आपकी कितनी भी पुरानी बीमारी होगी वो निश्चित तौर पर धीरे-धीरे खत्म कर देगा। तो बहुत ही प्यारा सा उपाय है। ये हो गया पहला उपाय।
उपाय। अब देखिए दूसरा जो उपाय है वो है हरे मूंग का। ये उपाय बहुत ही खास है, विशेषकर गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए हरे मूंग के हम उपाय करते हैं। आपको लेना है मात्र और मात्र सात हरे मूंग के दाने। विशेष ध्यान रखना, हरे मूंग के दाने आप जो लेंगे वो खंडित नहीं होने चाहिए। साथ में लेंगे तांबे के पात्र के अंदर जल। ये उपाय आप किसी भी चतुर्थी पर कर सकते हैं, विशेषकर बुद्धि और ज्ञान की प्राप्ति के लिए। यदि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे हमेशा ज्ञानवान रहे, पढ़ने में उनका मन लगे, तो आपको ये उपाय चतुर्थी तिथि पर करना है। देखो बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। ये उपाय आप सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि सुबह कर लें तो आप सुबह भी कर सकते हैं, रात्रि में करना चाहें तो रात्रि में भी अगर आपके यहाँ पर अनुमति होती है तो आप ये उपाय रात्रि में भी कर सकते हैं। और जो लोग ये पूछते हैं कि ये उपाय हम घर पर कर सकते हैं, तो विशेषकर आप ये उपाय घर पर नहीं कर सकते। देखिए ये जो उपाय है केवल और केवल आपको मंदिर में ही करना है। देखिए आपने ले लिए सात हरे मूंग के दाने और साथ में तांबे के पात्र के अंदर जल।
चतुर्थी तिथि पर उस पर थोड़ा सा शुद्ध जल आपको डालना है और उसके बाद ये जो सात हरे मूंग के दाने हैं, इसमें से आपको केवल, इसमें से केवल चतुर्थी पर चार हरे मूंग के दाने आपको सीधे हाथ में लेना है और श्री गणेशाय नमः या ओम गण गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते हुए आपको चार हरे मूंग के जो दाने हैं वो आपको गणेश जी वाले स्थान पर, यानी कि भगवान शिव के सीधे तरफ गणेश जी का स्थान होता है, वहां पर आपको चार हरे मूंग के दाने आपको अर्पित कर देना है। आ गई आपको बात समझ में। अब आपके पास है तीन हरे मूंग के दाने और आप क्या करेंगे, एक हरा मूंग का दाना आपको अर्पित करना है माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर, एक हरा मूंग का दाना जो आपको अर्पित करना है वो नंदी जी का जो पैर उठा हुआ रहता है ना, वहां पर आपको अर्पित करना है। और अंत में एक हरा मूंग का दाना और बचेगा। आप क्या करना, जो एक लोटा जल है, एक लोटे जल से सबसे पहले गणेश जी वाले स्थान पर थोड़ा सा जल अर्पित करना, फिर आप कार्तिकेय जी वाले स्थान पर अर्पित करना, फिर माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर थोड़ा सा जल अर्पित करना, फिर माता पार्वती के हस्तकमल के वहां पर थोड़ा सा जल अर्पित करना, फिर अंत में जब भगवान शिव के ऊपर आप जल अर्पित करेंगे ना, तो ये एक हरा मूंग का जो दाना है वो जल के पात्र के अंदर डाल देना और उसके बाद भगवान शिव का अभिषेक करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का आप ये अभिषेक करना। और अभिषेक करते हुए आपको यही प्रार्थना करनी है कि मेरे जीवन में, मेरे घर में जो भी ये समस्या है, ये सारी समस्या दूर हो जाए, ऐसी आपको कामना करना है। बुद्धि ज्ञान विवेक की प्राप्ति हमारे घर में हो, ऐसी आपको कामना करते हुए ये उपाय भी केवल और केवल चतुर्थी पर आपको करना है। देखो, अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की। जैसा कि हमने आपको बताया कि तीसरा जो उपाय है वो तीन हरी इलायची से आपको करना है। देखो, तीन हरी इलायची ले ली साबुत, ठीक है, हरी होनी चाहिए बिल्कुल। और साथ में लेना है एक दीपक, दीपक होगा गोलबाती का, जिसके अंदर आपको घी भरना है, ठीक है। साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल। ये तीनों सामग्री लेकर के भगवान शिव के मंदिर में जाना है, ठीक है। आपको क्या करना है, सबसे पहले हरी इलायची जो रहती है वो धन संपदा में, धन संपदा को बढ़ाती है, महालक्ष्मी को बहुत प्रिय है हरी इलायची, गणेश जी को प्रिय है, जो कि आपके जीवन के सारे संकटों को दूर कर देती है। हरी इलायची भगवान शिव को अर्पित करने से धन संबंधित परेशानियां दूर होती हैं। तो तीन हरी इलायची लेना। सबसे पहले क्या करना है आपको, एक हरी इलायची गणेश जी वाले स्थान पर ओम गण गणपते नमः का ग्यारह बार जाप करके आप अर्पित कर देना। वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस जगह पर आप अर्पित कर देना। दूसरी हरी इलायची आपको क्या करना है, भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देनी है। अब जो एक लोटा जल लेकर के आए हैं, थोड़ा सा जो गणेश जी वाला जो स्थान है जिस पर हरी इलायची आपने चढ़ाई है, वहाँ पर थोड़ा सा जल अर्पित करना और बाकी शेष जो जल है, है वो आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर शुक्रेश्वर महादेव के नाम से आपको अर्पित कर देना है। आगे आपको बात समझ में, पहले दो हरी इलायची आपने अर्पित कर दी, थोड़ा थोड़ा जल आपने दोनों तरफ चढ़ा दिया। इस प्रकार से आपको ये उपाय करना है।
और उसके बाद अंत में दीपक जलाना है। दीपक में एक हरी इलायची डाल देना है और इसी हरी इलायची वाले दीपक से महादेव की आपको आरती कर देना है। और अंत में मेरे जीवन की ये जो धन संबंधित परेशानियां हैं ये सब दूर हो जाए, गणेश जी आपकी कृपा से, महादेव आपकी कृपा से। इस प्रकार से ये उपाय आपको करना है। कल बहुत ही प्यारा सा दिन है, चतुर्थी का दिन है, में मन नहीं लगता है तो उनके लिए भी आप प्रार्थना कर सकते हैं। हरी इलायची बहुत ही विशेष प्रभावक होती है। ये, ये जो हरी इलायची वाला आप उपाय करेंगे आपके जीवन की सारी समस्या इससे दूर हो जाएगी। देखो आज के इस वीडियो में हमने आपको तीन महा उपाय बताए हैं। तीनों में से जो उपाय आपको लगता है आप कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।